जो भी नवजात शिशु पैदा होता है, सौ में से सौ बच्चों को पीलिया होता है। सौ में से सौ बच्चों को पीलिया होने के बावजूद भी सौ में से सिर्फ दस बच्चों को पीलिया के इलाज की ज़रूरत पड़ती है। धूप का कोई भी बेनिफिशियल इफेक्ट jaundice पर नहीं पड़ने वाला। इस मिथ को हमेशा के लिए ख़त्म करना है। इसीलिए मैं अपने सारे newborn babies की मदर को राइट फ्रॉम फर्स्ट डे बता देता हूं कि धूप हानिकारक है।
नमस्कार, Sehatnama में आज बात नवजात शिशुओं से रिलेटेड एक बेहद कॉमन बीमारी jaundice पर। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि Sehatnama को सब्सक्राइब ज़रूर करिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। सो, आज बात करेंगे jaundice की जो बच्चों में होता है, लेकिन जब बच्चों को jaundice होता है तो क्या करना चाहिए, किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये सब जानते हैं। Senior paediatrician doctor Mahesh Hiranandani ji हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत सर एक बार फिर से। और jaundice नवजात शिशुओं को जो होता है कितना खतरनाक होता है, कितना इससे डरने की ज़रूरत होती है?
तो दर्शकों के लिए ये इन्फॉर्मेशन कि जो भी नवजात शिशु पैदा होता है, सौ में से सौ बच्चों को पीलिया होता है।
अच्छा, सबको होता है?
सौ में से सौ को।
पता नहीं चलता?
नहीं, बर्थ पे नहीं होता पीलिया, कुछ घंटों में, कुछ दिनों में अपीयर होता है। एज चाइल्ड स्पेशलिस्ट हम हर बच्चे को सात दिन तक फॉलो अप करते हैं पीलिया के लिए। आजकल मशीनें आ गई हैं जो कि सिर्फ बच्चे के सर पर टच करने से आपको jaundice की वैल्यू दे देती हैं। सौ में से सौ बच्चों को पीलिया होने के बावजूद भी सौ में से सिर्फ दस बच्चों को पीलिया के इलाज की ज़रूरत पड़ती है। सो सौ में से सौ बच्चों को पीलिया होगा ही होगा। इसीलिए हर माँ बाप को पीलिया के बारे में बर्थ पर ही सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है, जिससे कि वो सेंसिटाइज हो जाएं, घबराएं ना और एक रेगुलर फॉलोअप रखें, क्योंकि दूसरे तीसरे दिन अस्पताल से छुट्टी के बाद भी उन्हें बच्चों को पीलिया के लिए दिखाना ही है। खतरनाक है, पर अगर वक्त पर इलाज किया जाए तो वर्चुअली बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम की बात ही नहीं।
लिवर से इसका कुछ लेना देना है? जैसे बड़ों को, एडल्ट्स को होता है तो लिवर पे कहते हैं अटैक करता है, तो क्या उस इस jaundice का लिवर से कुछ लेना देना है?
सो, ये फ़र्क है एक नवजात शिशु के पीलिया का एडल्ट्स के पीलिया से। नवजात शिशु का लिवर इमैच्योर है पर डिजीज्ड नहीं है, और जो jaundice हो रहा है वो लिवर की प्रॉब्लम की वजह से नहीं है, वो है नवजात शिशु का आरबीसीज, रेड ब्लड सेल्स का ब्रेकडाउन होना, उसका बाय प्रोडक्ट होता है बिलिरुबिन। सब जितने भी नवजात शिशु हैं वो उन्नीस से बीस का हीमोग्लोबिन लेके पैदा होते हैं।
अगले कुछ घंटों में ये जो एक्स्ट्रा रेड ब्लड सेल हैं वो टूटना शुरू होते हैं और उनके टूटने से जो पिगमेंट बनता है उसको हम बिलिरुबिन कहते हैं। एडल्ट्स में जो पीलिया होता है वो लिवर की बीमारी की निशानी है। उसमें लिवर पर एक वायरस का अटैक होता है जिसकी वजह से ये पीलिया होता है। वो हानिकारक होता है क्योंकि उसमें लिवर डैमेज होता है एंड समटाइम्स लिवर फेलियर और इवन डेथ और सिरोसिस भी हो सकता है। नवजात शिशु के पीलिया का उससे कोई लेना देना।
ओके, सो अब इसमें नवजात शिशु को आपने कहा सौ हंड्रेड परसेंट होता है, सभी को होता है, तो कब इलाज की ज़रूरत होती है? वो एक फोटोथेरेपी देते हैं शायद।
बिल्कुल। इलाज से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कौन सी कंडीशंस हैं। क्या मैं पहले दिन, दूसरे दिन माँ को सावधान कर सकता हूँ कि आपके बच्चे को पीलिया ज़्यादा होगा बनिस्बत पास वाले बच्चे को?
जी।
अगर माँ का ब्लड ग्रुप आर एच नेगेटिव है या माँ का ब्लड ग्रुप ओ है और बेबी का ब्लड ग्रुप ए या बी है या ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है, तो ऐसे में बच्चे को jaundice होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इन दोनों को हम R H incompatibility and A B O incompatibility बोलते हैं। सिंपल वे टू एक्सप्लेन करना, बच्चे के ब्लड सेल्स माँ के शरीर में गए, क्योंकि ब्लड ग्रुप अलग था, दोनों के बीच में रिएक्शन हुआ। माँ के ब्लड की एंटीबॉडीज बच्चे के शरीर में आई और उन्होंने बच्चों के आरबीसी को अटैक करना शुरू किया, जिसका ब्रेकडाउन हुआ, जिसका बाय प्रोडक्ट पिगमेंट बिलिरुबिन बना। तो कॉमन कारण R H incompatibility, A B O incompatibility, but इससे भी ज़्यादा कॉमन कारण है डिहाइड्रेशन। वो क्यों होगा बच्चे में डिहाइड्रेशन? जब माँ दूध अच्छी तरह नहीं पिला रही, माँ खुद पानी नहीं पी रही। पहले चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर घंटे में बच्चे को दूध का मिलना बहुत ज़रूरी है, बच्चे का हाइड्रेशन होना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से ये सारा प्रोसेस ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसीज का प्रोसेस बढ़ सा जाता है। इसीलिए हर बच्चे को, हर मदर को हम कहते हैं पैदा होने से ही कि आपने कम से कम 20 22, 4 से 5 लीटर लिक्विड पीना है, जिससे कि बच्चे को माँ का पतला पतला दूध मिले, बच्चा हाइड्रेटेड रहे और jaundice ना बढ़े। अब आ गई बात जब jaundice बढ़ ही गया और जैसा कि मैंने आपको बताया कि उस मशीन के ज़रिए बिना ब्लड टेस्ट किए हम jaundice का पता कर लेते हैं।
फोटोथेरेपी बढ़ गया, जी।
अगर ये jaundice ट्रीटमेंट रेंज से ऊपर है और इसके लिए हम इंटरनेशनल ट्रीटमेंट चार्ट्स फॉलो करते हैं जो कि सारी दुनिया में सेम चार्ट्स फॉलो होते हैं, अगर बच्चे का jaundice का लेवल उस ट्रीटमेंट रेंज से ज़्यादा है तो बच्चे को एक सिंपल इलाज फोटोथेरेपी दी जाती है। मैं दर्शकों को ये बात क्लियर कर दूं कि फोटोथेरेपी एक स्पेशल लाइट होती है, ये एक ऑर्डिनरी ट्यूबलाइट नहीं है या ऑर्डिनरी पीली या सफ़ेद लाइट नहीं है। Phototherapy special lights, special machine होती है जो कि बच्चे के शरीर के बिल्कुल नज़दीक रखी जाती है। ये कोल्ड लाइट्स होती हैं, इनमें बच्चे का बॉडी टेम्परेचर नहीं बढ़ता है और ये मदद करती हैं इस पिगमेंट को इनएक्टिवेट करने, और जिससे कि बच्चा जो, जो ये हाई लेवल ऑफ बिलिरुबिन है बच्चे के दिमाग पर ना असर करे।
जी, अब अ, कहते धूप दिखाओ बच्चे को, माँ को ऐसा खाना नहीं देना है जिसमें हल्दी हो, पीला खाना है ना, जैसे बड़ों को jaundice होता है तब कहते हैं कि कुछ पीली चीज़ नहीं देनी चाहिए, वो कितना सही है?
कमिंग टू, पहले मैं डाइट को कवर करता हूँ। कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है कि मदर को अगर आप पीले कपड़े पहनाएंगे या बच्चे को पीले कपड़े पहनाएंगे या बच्चे को पीले पेंट वाले कमरे में रखेंगे या पीला पपीता दे दिया तो ये बढ़ जाएगा, बिल्कुल नहीं होता। इस बाहरूनी जो रंग का है उसका बच्चे के ऊपर कोई असर नहीं होने वाला, तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आ गई सनलाइट, मतलब हम उम्मीद रखते हैं क्योंकि इलाज फोटोथेरेपी है तो हर किस्म की लाइट को बच्चे के लिए जो है अच्छा माना जाएगा, और सूरज देवता तो हम पूछते हैं तो इसीलिए हम सूरज में रखने की कोशिश करेंगे। पर मैं एडल्ट्स से यही सवाल करूंगा कि सूरज देवता तो हैं, पर क्या हम गर्मियों में धूप में बैठते हैं? क्यों नहीं बैठते? क्योंकि हमें पता है धूप झुलसा के रख देती है आपको।
पर सुबह की धूप भी नहीं,
मतलब कहने का यह है कि वो जो सनलाइट आ रही है, भले सर्दियों की सनलाइट हो, नहीं होगा।
उससे jaundice ठीक नहीं होगा बच्चे का।
दूसरी चीज़, गर्मियों में जो धूप आप बच्चे को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे में कई बच्चों के बिलिरुबिन को बहुत हाई लेवल्स जाते हुए देखा है। महाराष्ट्र में ये प्रैक्टिस है बच्चों को सारे कपड़े उतार कर घंटों तक धूप दिखाने की, एंड एज ए रिजल्ट सबसे जो गंदे बिलिरुबिन की वजह से ब्रेन डैमेज केसेस आते हैं वो महाराष्ट्र से पाए गए हैं, जिसका कि नोट
ओह, बिल्कुल धूप में नहीं बिठाना।
धूप का कोई भी बेनिफिशियल इफेक्ट jaundice पर नहीं पड़ने वाला। इस मिथ को हमेशा के लिए ख़त्म करना है। इसीलिए मैं अपने सारे newborn babies की मदर को राइट फ्रॉम फर्स्ट डे बता देता हूं कि धूप हानिकारक है। सबकी आंखें वो, वो हमें विश्वास नहीं करते, but then this is science. आपको विश्वास करना पड़ेगा, सीधी सी बात है, नहीं तो आप बच्चे को आप नुकसान पहुंचाएंगे।
जाते जाते पेरेंट्स के लिए टिप्स, जिनके बच्चों को jaundice जो है वो ज़्यादा हुआ है और जिन जिनकी फोटोथेरेपी भी हो रही है, उनको क्या प्रिकॉशंस आगे लेने चाहिए? क्या ये दोबारा भी हो सकता है?
कई बार ए बी ओ और आर एच इनकम्पैटिबिलिटी में कई बच्चे तीन तीन बार भी दाखिल हुए हैं। newborn baby के jaundice की रिस्क अप टू चौदह दिन रहती है। हम इन बच्चों को, हाई रिस्क बच्चे जो हैं उनको हम चौदह दिन तक फॉलो करते हैं, जो नॉर्मल रिस्क है उनको सात दिन तक फॉलो करते हैं। पेरेंट्स के लिए पहले दिन से यही टिप है, बच्चे को हाइड्रेट रखिए, उस कमरे में रखें जहाँ गर्मी ना हो, मदर ने लिक्विड्स पीने हैं, जितना हो सके अपना दूध देना है और किसी हालत में धूप नहीं दिखानी है। बाकी रह गई बात घर में वाइट लाइट चला दी है वो, क्योंकि वो हानिकारक नहीं है, हम उनके लिए मना नहीं करते। वो कहते हैं सारी रात ट्यूबलाइट ऑन करें, हम कहते हैं कर लो, not harmful, not a problem.
बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए सर। सो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत सारी अहम जानकारी दे गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।